चुनावी अखाड़े में सभी राजनेता अपने दल बल और पूरी ताकत के साथ कूद चुके हैं और ऐसे में हर कोई अपना बेहतरीन सियासी दाव खेलने में लगा हुआ है। चुनावी अखाड़े में आज हमारे साथ मौजूद हैं केंद्रीय मंत्री और ओलंपिक पद विजेता कर्नल राज्यवर्धन सिंह राठौड़। आपका बहुत बहुत स्वागत है। उनके संसदीय क्षेत्र jaipur ग्रामीण के यहाँ हम मौजूद हैं और हमने यहाँ पर अपना एक छोटा सा चुनावी अखाड़ा जो है यहाँ लगा लिया है। आ, कर्नल साहब, अगर बात करें इस बार सामने खिलाड़ी ही मैदान में है, जातिगत समीकरण जो हैं वो भी थोड़े हिल रहे हैं, तो ये खेल कितना मुश्किल?
नहीं, अगर आप ध्यान से देखें तो खिलाड़ी नहीं है। हमारे सामने एक ऐसी मानसिकता है congress की जिसने दशकों से इस देश को सिर्फ निचोड़ा, जिसने एक तुष्टिकरण की राजनीति करी, भेदभाव की राजनीति करी, सिर्फ नारों की राजनीति करी। क्योंकि अगर काम करा होता तो 50 वर्षों वर्षों में जो भारत की ताकत थी उस ताकत से तो गांव का निहाल हो जाता। अब पिछले पाँच साल के अंदर नामदारों की सरकार नहीं है, कामदारों की सरकार है, इसलिए काम नीचे तक पहुंच रहा है। अगर पूरे गांव-गांव में आप यहां तक आई हैं, हमारे ग्राम चितौली के अंदर जहां पर ये मूर्तिकार रहते हैं, आप गाड़ी में जाएं तो आप लोगों में जो ऊर्जा है, जो लगाव है प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए, वो आप देखिएगा। और ये ऐसे ही हवा में नहीं हुआ है, ये इस कारण से हुआ है कि इतने लंबे समय से लोगों में जो राजनेताओं में विश्वास था वो उठ चुका था। कोई सफ़ेद कपड़ों में आता था तो लगता था अरे पॉलिटिशियन आ रहा है, बदमाश आदमी है, झूठ बोलेगा, ये हालत हो गए थे। अब जाकर विश्वास वापस से जगा है कि हाँ, हमारे देश में भी ऐसा नेता है जो देश की संपत्ति देश के गांव तक पहुंचा सकते हैं, और इसी कारण से ये कामदारों की सरकार का जो काम है ये आज गांव-गांव तक पहुंच रहा है।
तो काम हुआ है भाई। चलिए, तो तुरंत आपके समर्थकों और गांव के लोकल लोगों के साथ हम मौजूद हैं, वो कह रहे हैं भाई काम हुआ है। लेकिन ये बताइए कि पिछली बार जब आप चुनावी मैदान में आए थे, आपके लिए पहला मौका था, आपकी स्लेट बिल्कुल साफ थी, आपके साथ एक फौज ओलंपिक पद, पदक विजेता होने का एक जो मान सम्मान था वो साथ में था और एक मोदी वेव थी। लेकिन इस बार का चुनाव कहा जा रहा है कि वो अलग है, वो वेव कहीं मिसिंग है और आपको अपना रिपोर्ट कार्ड भी देना है।
नहीं, इनफैक्ट दो आपने सवाल पूछ लिए एक ही सवाल के अंदर, मैं दोनों का जवाब देने की कोशिश करता हूँ। सबसे पहले तो ये मोदी वेव पिछली बार से भी बहुत बड़ी है। पिछली बार ऊपर ऊपर थी, इस बार सतह के नीचे नीचे इनके दिलों में चल रही है। क्योंकि जो मैंने कहा साफ है, एक फ़र्क साफ है, क्योंकि इस बार तो काम भी प्रधानमंत्री मोदी जी का दिख रहा है। उस काम के दिखने की वजह से सबको पता है, सबने मन बना लिया है कि वोट कहाँ डलना है। दूसरा सवाल आपको था मेरे काम करने की रिपोर्ट पे। देखिए, जब राजनीति में आते हैं और ख़ास तौर से आप अपना आधा जीवन एक सैनिक के रूप में जीकर जीकर आते हैं, आप देश के लिए, तिरंगे के मान सम्मान के लिए लड़कर आते हैं, चाहे खेल का मैदान हो या युद्ध का मैदान हो, तो आपकी छवि साफ होती है, आपकी इच्छा शक्ति प्रबल होती है और आपका आपका संकल्प बहुत ऊंचा होता है कि इस जीवन में कुछ न कुछ करना है। और मैं इसीलिए इस राजनीतिक जीवन में आया कि मुझे इस जीवन में कुछ और करना है और देशवासियों के लिए करना है। तो मेरा रिपोर्ट कार्ड शानदार है।
चलिए, रिपोर्ट कार्ड शानदार है आपका। विपक्षी आप पर यह आरोप लगा रहे हैं क्योंकि आपके पास दो दो मंत्रालय मौजूद थे, तो ऐसे में आप कम ही अपनी जनता के बीच पहुंच पाए, इसमें कितनी सच्चाई आपकी नजर?
देखिए, हर व्यक्ति के पास 24 घंटे होते हैं। दो मंत्रालय होने के बावजूद मैं 80% ग्राम पंचायतों में क्या जा चुका हूं। मेरा काम मेरा काम 100% पंचायतों के अंदर जा चुका है। और मैं हमेशा कोशिश करता रहता हूं कि भले ही मैं परफेक्ट ना हूं, लेकिन मैं परफेक्ट बनने की कोशिश करता रहूं। कल से बेहतर आज हूं और पिछले क्षण से बेहतर अब हूं, ये मेरी कोशिश रहती है।
चलिए, बेहतरीन सोच है, आपके लिए प्यार है यहाँ। लेकिन अगर हम बात करें विधानसभा चुनाव की, पाँच महीने का वक्त बमुश्किल बीता है, और अगर jaipur ग्रामीण क्षेत्र की भी बात करें तो नतीजे जो हैं वो हक में bjp के नहीं गए थे।
देखिए, जो विधानसभा के चुनाव हुए राजस्थान के अंदर 2018 में, उसके उसके पैमाने और उसके मुद्दे बिल्कुल अलग थे। यहाँ तक कि congress ने सबके घर जा जा के बताया कि ये देश का चुनाव नहीं है, ये राजस्थान का चुनाव है, देश में किसी को भी लिया ना, यहाँ तो कृपा करके congress को लिया ही है, यहाँ तक बात करी थी उन्होंने।
उस नारे से इत्तेफाक रखते हैं कि वसुंधरा तेरी खैर नहीं, मोदी तुझसे बैर नहीं।
यो नारा तो आप बता रही हैं मुझे, लेकिन मैं जो बात कह रहा हूँ यही हुआ जो से मैंने अभी कहा। और एक जगह नारा ये लग रहा है कि आ, आ, बच्चे को चाहिए गोदी और देश को चाहिए मोदी।
राष्ट्रवाद, राष्ट्रवाद के मुद्दे को भुनाया जा रहा है, ऐसा विपक्ष कह रहा है। तो आप का इतिहास रहा है, जब मैं आपके बारे में पढ़ रही थी कि पिछले सौ साल से आपका परिवार जो है सेना से जुड़ा रहा है, तो ऐसे में जब सेना को प्रचार के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो उस पर एक फौजी की राय क्या होती है?
सेना को प्रचार के लिए इस्तेमाल करा जा रहा ये शब्द विपक्ष के है। आप उन शब्दों को दोहरा रही हैं। सैनिक कहाँ से जाते हैं? इन्हीं गांव से जाते हैं। ऐसे यही नौजवान हैं जो प्रशिक्षण के बाद एक सैनिक बनते हैं। आप जब ये सर्जिकल स्ट्राइक्स, एयर स्ट्राइक्स के बारे में सुनते हैं और कहते हैं साहब ये आप एयर स्ट्राइक्स और सर्जिकल स्ट्राइक्स को तो आप राजनीतिक लाभ के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, तो मेरा प्रश्न ये है कि आप सबको, विपक्ष को, मीडिया को इस सर्जिकल स्ट्राइक्स की खबर कब लगी थी? जब ये सफल हो गए, राइट? आप प्रधानमंत्री के का सोचिए जरा कि प्रधानमंत्री के मन पे क्या गुजर रही होगी जब वो सैनिकों को आक्रमण करने के लिए अपना सम, अपना आदेश दे रहे होंगे।
उस समय तो प्रधानमंत्री जी को यह नहीं पता ना कि यह सर्जिकल स्ट्राइक सफल होगी या असफल होगी। अब इसको एक बार घुमा दीजिए 180 डिग्री, मान लीजिए आपकी सर्जिकल स्ट्राइक, एयर स्ट्राइक असफल हो जाती है तो चुनाव में क्या होगा बताइए। आप इसको सिर्फ सफलता के बाद देख रहे हैं, मैं आपको कह रहा हूं सफलता से पहले देखिए। प्रधानमंत्री में दम होना चाहिए और मोदी जी में वो मादा है जो कहते हैं जो देश के लिए जरूरत है उसे करना जरूरी है, जो चुनाव है वो महत्वपूर्ण नहीं है, देश की सुरक्षा सबसे पहले महत्वपूर्ण है। आप जाइए, हमला करके आइए, नुकसान हुआ तो मेरे ऊपर है।
तो यही राष्ट्रवाद की जो भावना है वो लोगों में जो है वो जगाई जा रही है, यही विपक्ष कह रहा है। मैं विपक्ष की बात,
बट कितनी अजीब सी बात है, विपक्ष कह रहा है कि देश के अंदर देश भावना, राष्ट्रभक्ति जगाई जा रही है, इसमें गलत क्या है? क्या देशभक्ति इन नौजवानों में नहीं होनी चाहिए क्या? क्या देशभक्ति, राष्ट्र के प्रति भावना जगाना अपराध है क्या? ये तो होना ही चाहिए। किताबों में बचपन से पढ़ते आते हैं सुभाष चंद्र बोस के बारे में, भगत सिंह के बारे में, सुखदेव के बारे में, राजगुरु के बारे में, महाराणा प्रताप शिवाजी के बारे में। किस लिए पढ़ते हैं? डरपोक बनने के लिए पढ़ते हैं क्या? देशभक्ति के लिए पढ़ते हैं कि जब जरूरत पड़े तो इस देश के लिए अपने आप को कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाओ, जब जरूरत पड़े तो इस देश के लिए जीने के लिए भी तैयार हो जाओ।
तो आपका कहना है कि सेना को अगर फ्री हैंड दिया जा रहा है, सेना को अगर पॉलिटिकल बैकिंग दी जा रही है तो उसका क्रेडिट लेने में भी कोई गुरेज नहीं है।
अब मैं इस बात को यहां बतलाता हूं आपको, जरा घोषणा पत्रों की तुलना करिए।
बिल्कुल, मैं उस पर भी आऊंगी आगे।
congress congress ने अपने घोषणा पत्र में लिखा कि हम सेना को जो खास अधिकार दिए जाते हैं कश्मीर जैसी जगह पे, उन खास अधिकारों को कम करेंगे।
जी।
यूपीए के समय और congress के समय सब जानते हैं कि सेना के हाथ बांध के उनसे काम करवाया जाता था। अब जो सेना को कश्मीर जैसी संवेदनशील जगह पर काम करना होता है, वो पुलिस तो है नहीं, तो उनको स्पेशल अधिकार दिए जाते हैं कि आप किसी को भी अरेस्ट कर सकते हो, किसी से सवाल कर सकते हो। अब वो अधिकार भी अगर आप उनसे ले लो तो ये हाथ बांधना नहीं हुआ तो क्या हुआ? पूरे देश के जो सैनिक वहां पर जाते हैं वो क्यों अपने जिम्मे ये लेंगे बात कि मैं देश के लिए कुछ करूं, उसके बाद मुझे जेल में भी डाल दें? तो एक त...
तो congress सैनिकों को जेल में डालना चाहती है?
नहीं, मैं आपको बात कर रहा हूं ना, अब उनके अधिकार कम कर रहे हैं तो वो काम कैसे करेंगे? दूसरा, 40 साल से उन्होंने वन रैंक वन पेंशन नहीं दी थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने 18 महीने के अंदर आते आते ही अभी तक 11,000 करोड़ वन रैंक वन पेंशन के लिए दे चुके हैं। तीसरा उदाहरण देता हूं मैं आपको, जब दिल्ली के एक विश्वविद्यालय के अंदर ये बात हुई कि एक समूह वहां इकट्ठा हुआ और उसने नारे लगाए कि इस देश के टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, उनकी पीठ थपथपाने कौन पहुंचा था?
जी, जवाब
rahul gandhi वहां पहुंचे थे उनकी पीठ थपथपाने के लिए। अब वही पार्टी कहती है जो 100 धारा 124 जो ऐसे लोगों के ऊपर लगाई जाती है जो देश तोड़ना चाहते हैं, उसको हम हटा देंगे। तो क्या चाहते हैं वो कि देश के अंदर विद्रोही पैदा हो जाएं? तो देश तोड़ने की कौन बात कर रहा है? और सिर्फ हवा की बात नहीं कर रहा, मैं लिखित में बात कर रहे हैं, और देश जोड़ने की कौन बात कर रहा है, ये बिल्कुल स्पष्ट है।
चलिए, आपने congress के घोषणा पत्र की बात की है और ये तमाम मुद्दे आपने उठाए, तो एक आरोप जो तमाम bjp के आलोचक लगा रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि राष्ट्रवाद, राम, रोजगार पर भारी पड़ रहा है bjp के संकल्प पत्र में, क्या ऐसा है?
ये जो हमने मुद्रा योजना जो शुरू करी, चौदह हजार, चौदह करोड़ लोगों को ऋण मिला है पचास हजार से कम, यानी इतने सारे लोगों ने अपना स्वयं का रोजगार शुरू करा होगा। तो ये जो, जो रोड मैप है, एक नक्शा आगे बढ़ने का, ये प्रधानमंत्री मोदी जी के पास है और हम उस पर काम कर रहे हैं। किसानों के लिए पेंशन बांध दी गई है हमारे घोषणा पत्र के अंदर कि 60 साल से जैसे ही किसी किसान की उम्र 60 साल से ऊपर होगी उसको पेंशन दी जाएगी। छोटी-छोटी दुकानें हैं, उनकी उम्र जैसी 60 साल से ऊपर होगी उनको पेंशन दी जाएगी।
आपको लगता है न्याय के सामने जो आपने पेंशन स्कीम की बात की है, जो तमाम चीज़ों की बात की है, क्योंकि न्याय का जिक्र बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसको हम दरकिनार नहीं कर सकते हैं। बहत्तर हज़ार रुपये एक बड़ा अमाउंट होता है, तो आपको लगता है कि न्याय के आगे ये सब कुछ लोगों को समझ आएगा?
देखिए, इसकी कहानी ये है कि rahul gandhi को चिंता हो रही थी और सब लोग उनके आसपास बोल रहे थे कि हमारा तो नाम ही नहीं आ रहा कहीं। तो उन्होंने पूछा कहाँ नाम नहीं आ रहा? तो बोला जब विपक्ष की चर्चा होती है तो congress का नाम ही नहीं आता, आपका तो नाम ही नहीं लेते। तो उन्होंने फिर इधर से गर्दन घुमाई जो घुमाते हैं वो पूछने के लिए। तो किसी ने बोला कि ऐसा करिए, प्रधानमंत्री मोदी जी ने तो 6000 बोला है ना, आप उसका 12 गुना बोल दीजिए। तो वो एकदम बोला धमाका हो गया, धमाका हो गया, उठ के खड़ा हो गया, बोल दिए कि उसके 12 गुना हम दे देंगे। और वो बारह, उसके 12 गुना बहत्तर हजार कहाँ से देंगे? अब क्या है कि जो सरकार बनाने नहीं वाला वो तो फिर कुछ भी बोल सकता है ना, मैं चंद्रमा को नीचे ले आऊंगा, लेकिन लाने की तकनीक पूछो तो नहीं पता।
rahul gandhi कह रहे हैं, उनका ताज़ा बयान है, मैं आपको तारुफ करा दूं कि वो कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री मोदी मुझसे कहीं भी पंद्रह मिनट डिबेट करने के लिए तैयार हो जाए, मैं तैयार हूं भ्रष्टाचार के मुद्दे पे।
देखिए, डिबेट करने के लिए, डिबेट करने के लिए दूसरे का कोई स्तर होना चाहिए। आप किसी बुद्धिमान से ही डिबेट कर सकते हैं ना, आप जो बुद्धिमान नहीं है उसे कभी कोई डिबेट नहीं जीत सकता।
आप कह रहे हैं rahul gandhi congress के अध्यक्ष बुद्धिमान नहीं है?
नहीं, मैं तो ये नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं, मैं तो एक जनरल बात कर रहा हूं कि अगर आपको डिबेट करना है, आपका डिबेट दो बराबर के लोगों में हो सकता है, तो rahul gandhi और प्रधानमंत्री के बीच में डिबेट कैसे हो सकता है? ये तो जनता भी जानती है।
क्या ऐसा है?
अच्छा चलिए ठीक है, जनता तो मूड अलग तरह का है, लेकिन इस बार की अगर एक और मुद्दे की हम बात करें तो जातिगत आधार पर बहुत सारे गठबंधन हो रहे हैं, लेकिन इस बीच ऐसे बयान bjp के शीर्ष पदों पर बैठे नेताओं के कि अगर आपके पास अली हैं तो हमारे पास बजरंग बली हैं, क्या सही लगता है? आप बताइए, सही है?
ये बजरंगबली तो होना चाहिए। बजरंगबली तो है हमारे पास।
हाँ?
है, है। बजरंगबली बिना तो मामला ही नहीं बैठता है।
This is general public.
और आप?
देखिए,
क्योंकि फौज में ये सिखाया जाता है कोई धर्म नहीं, कोई जात नहीं, कुछ नहीं, सिर्फ एक लक्ष्य होता है। और अगर उस लिहाज से भी देखा जाए, फौजी भी हैं आप, सरकार के नुमाइंदे भी हैं, जनता के भी नुमाइंदे हैं, तो
जब हम देश की बात आती है तो देश की बात आती है तो हमारा, हमारी जाति एक हो जाती है, वो है भारतीय। हमारा मजहब एक हो जाता है, वो है हिंदुस्तानी। और हमारा मकसद एक हो जाता है, वो है भारत माँ की रक्षा करना।
लेकिन फिर ऐसे बयान क्यों?
देखिए, बहुत सारे बयान तो
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बयान है, कोई ऐसा नहीं कि किसी भी कार्यकर्ता ने कह दिया हो जो अनभिज्ञ हो राजनीति से इस बयान के मायनों से।
बहु-, बहुत सारे, देखिए, बहुत सारे बयान तो ट्विस्ट होते हैं ताकि टीवी के ऊपर प्रोग्राम चलता रहे। मैंने सुना नहीं किसी को क्या बोलते हुए, लेकिन जो मैंने अपनी बात रखी वो आपके सामने रख दी।
अच्छा, एक चीज और बताइए कि आप ऑपरेशन रक्षक के दौरान जम्मू कश्मीर में सर्व कर चुके हैं और सेना से जुड़े रहे हैं, आपकी नज़र में क्या वाकई में आर्टिकल 370, 345 ए को रिमूव करना ही घाटी में एक सोल्यूशन हो सकता है आतंकवाद से लड़ने का?
कश्मीर की समस्या की जड़ आर्टिकल धारा 370 है, 35 ए है। ये उस समय हो सकता है इसकी ज़रूरत हो। संविधान के अंदर भी ये लिखा हुआ था कि इसको जब ज़रूरत नहीं होगी तो इसको हटा दिया जाएगा। समय अस्थाई है, साधारण नागरिक ये बात जानता है। समय आ गया है कि इसको हटाया जाए और हटाने के लिए संविधान के लिए अंदर कुछ ज़रूरतें हैं।
लेकिन तीन तलाक के मुद्दे पर अध्यादेश आ सकते हैं, लेकिन और ऐसे अहम मुद्दे और आपके वादे हैं जिन पर अध्यादेश की मांग लोग करते हैं पर वो नहीं आते हैं। राम मंदिर उनमें से एक,
नहीं, देखिए, राम मंदिर में हम बिल्कुल स्पष्ट हैं और इससे ज़्यादा स्पष्टीकरण और क्या चाहिए आपको। अगर आप ये समझ रहे हैं कि हम कहें कि साहब हम सभी कानूनों को तोड़कर बनाएंगे तो वो इस समय के लिए सही नहीं होगा। हमने अपने घोषणा पत्र में लिखा है कि सभी संभव तरीके तलाशे जाएंगे राम मंदिर बनाने के लिए। इससे ज़्यादा और स्पष्ट क्या हो सकते हैं?
तो अध्यादेश भी उनमें से एक हो सकता है।
हम सबको एक हो सकता है ना, हमने कहा ना कि सभी तलाशे जाएंगे। आपकी बात, आपकी
तो नहीं, अगर मामला अगर कोर्ट में है तो फिर उसे संकल्प पत्र में लिखने की जरूरत क्या है अगर कोर्ट में है?
नहीं, बट आपकी बात हमने रख ली ना। हम राम मंदिर बनाना चाहते हैं, सबको साथ लेके करना चाहते हैं, इसमें और क्या गुंजाइश रह गई?
सोशल मीडिया पे इन दोनों आप छाए हुए हैं, कभी पकौड़े तलते हुए नजर आते हैं, कभी घुड़सवारी करते हुए नजर आते हैं, लंबा लंबा साफा लोग आपको पहनाते हैं। तो ये प्रचार के इनोवेटिव तरीके कहा जा रहा है कि आपका अलग स्टाइल ऑफ कैंपेन है।
नहीं, ये प्रचार के तरीके नहीं है। गांव में जाते हैं, अभी मैं, मैंने इन सबसे रिक्वेस्ट करी, मैं इस गांव आ ही रहा था, मेरी पहली सभा इस गांव के अंदर है, मैंने इन सबको रिक्वेस्ट करी और ये डीजे लेके खड़े हुए थे वहां पर, बोला कि हम आगे आगे आपके बैंड बजाएंगे, पीछे पीछे आप चलिए। सो, कहीं पर कोई घोड़ा खड़ा कर देता है कि आप घोड़े पे बैठिए, कहीं वो 100 मीटर का साफा ले आता है। मैं मजाक से कहता हूँ कि आचार संहिता में 10 मीटर से ऊपर साफा अलाउड नहीं है, <laughs> लेकिन मानते नहीं है, कह रहा था, मैं मजाक से ही कह रहा था। तो सबके अपने अपने तरीके होते हैं, तो हम अपना सोशल मीडिया वहाँ ऑन कर देते हैं। ये लोगों का स्नेह है जो पूरे देशवासियों को दिखना चाहिए।